Hello friends, welcome to our channel 360 degree engineer. आज की हमारा टॉपिक है Mass-Tech कंट्रोल्स प्राइवेट लिमिटेड का बैटरी चार्जर का बारे में डिस्कस करेंगे। ये हमारा Mass-Tech कंट्रोल्स का बैटरी चार्जर है, S M P S based charger है फ्रेंड्स। ये हमारा इस चार्जर में आप देखेंगे तो फ्रेंड्स ये इसका जो मेन इसका जो डिस्प्ले है फ्रेंड्स, ठीक है। इस डिस्प्ले में आपको डिफरेंट आपको ये चार बटन्स आपको जो दिख रहे हैं, चार बटन्स हैं और एक आपका एक्सेप्ट के लिए एक पुश बटन दिया गया था। इसके बगल में आप देखेंगे तो फ्रेंड्स इसका कुछ टेस्ट पॉइंट्स दिया गया था, ठीक है फ्रेंड्स, इसका टेस्ट पॉइंट्स दिया गया था। बेसिकली ये फ्रेंड्स ये चार्जर है, आपको दो चार्जर है, ठीक है, dual float cum boost S M P S based charger है, ठीक है। आजकल आपको हर जगह लोकेशंस में हर एक इंडस्ट्रीज में आपको S M P S based chargers आपको दिख रहे हैं। तो इसीलिए इस चार्जर का बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो फ्रेंड्स इसका बेसिकली इसका जो टेस्ट पॉइंट्स है, ठीक है फ्रेंड्स, इसका जो टेस्ट पॉइंट्स है इस चार्जर में आपको तीन मेन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। आपको एक है बैटरी रिलेटेड पैरामीटर्स, दूसरा आपको चार्जर ए या चार्जर वन का रिलेटेड पैरामीटर्स, और दूसरा चार्जर बी या चार्जर टू का रिलेटेड पैरामीटर्स है, ठीक है फ्रेंड्स। सो यहाँ आपको जो टेस्ट पॉइंट आप देखेगा तो यहाँ आपको छः टेस्ट पॉइंट दिया गया था, ठीक है। सबसे पहले आपको बैटरी का वोल्टेज का टेस्ट पॉइंट है, यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है। आप इसमें आप मल्टीमीटर का जो प्लस प्लस में और माइनस माइनस में लगाएगा तो इस पोर्ट पे, इस टेस्ट पॉइंट पे आपको बैटरी का वोल्टेज मिलते हैं। इवन यहाँ भी आपको नॉमेनक्लेचर में दिया गया था, ठीक है। और इसका नेक्स्ट है आपको चार्जर ए का वोल्टेज है, इसमें दिया गया था, ठीक है। चार्जर बी का वोल्टेज यहाँ दिया गया था, राइट। ये तीनों का वोल्टेज हो गया, बैटरी का, चार्जर ए का, चार्जर बी का है। इन सिमिलर फैशन आपका बैटरी का करंट है आपको मिली वोल्ट में आएगा फ्रेंड्स। यहाँ आपको zero to sixty milli volt corresponds to zero to hundred ampere है। आपको जो मिली वोल्ट यहाँ दिखते हैं मल्टीमीटर में, उसका करस्पॉन्डिंग मिल्टी मिली वोल्ट को आप इस रेशियो में आप डिवाइड करके इसका करस्पॉन्डिंग करंट आप, आप करंट करस्पॉन्डिंग करंट आप यहाँ आप मेजर कर सकते हैं और आप डिराइव कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा आपको चार्जर ए का करंट है मिली वोल्ट का फॉर्म में यहाँ आपको मिलेगा और चार्जर बी का यहाँ आपको मिलेगा फ्रेंड्स, ठीक है। इस चार्जर में फ्रेंड्स आपको हमेशा याद रख लीजिए, आपको सबसे पहले हमेशा आपको बैटरी वोल्टेज आते हैं। कहीं पे भी इसका नॉमेनक्लेचर में वन नाम पे V D C one, I D C one, कोई भी आप जो पैरामीटर का बगल में वन दिखते हैं that corresponds to battery का पैरामीटर से है।
और किसी का भी V D C two, I D C two ऐसे कोई भी आपको टू दिखते हैं वो आपको चार्जर ए का वोल्टेज है, ठीक है। ऐसा आपको थ्री दिखते हैं तो आपको चार्जर बी का वोल्टेज है फ्रेंड्स, ठीक है। जैसे V D C three, I D C three, ठीक है। वो डिनोशन से बेसिकली उसको चाहिए तो चेंज कर सकते हैं, लेकिन डिफ़ॉल्ट है इसका जो डिनोशन है फ्रेंड्स हमेशा सबसे फर्स्ट पैरामीटर है करस्पॉन्ड्स टू वन, जो भी आपका बैटरी रिलेटेड पैरामीटर्स हैं, जो टू है आपको चार्जर ए का रिलेटेड है, जो थ्री है आपका चार्जर बी का रिलेटेड है फ्रेंड्स, ठीक है। सो जैसे मैं आपको पहले बताया फ्रेंड्स, इस चार्जर में ये इसका जो मेन डिस्प्ले है इसका, और वो मेन डिस्प्ले ये इसमें आपको जो पैरामीटर्स आएगा, और इस चार्जर में आपको चार पुश बटन से फ्रेंड्स, ठीक है, चार बटन से, एक आपका डाउन का बटन है, एक अप का बटन है, यह अप डाउन बेसिकली स्क्रोलिंग के लिए आपको यूज़ करेगा, और इसके बाद एंटर का बटन है, किसी ए, इस किसी के पैरामीटर्स का अंदर जाना है आपको एंटर करना पड़ेगा, और इससे बाहर आना है तो आपको एस्केप करना पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसका जो मिमिक में, इसका जो डिस्प्ले में जो भी आपको दिख रहे हैं या डिस्प्ले में आपको कुछ भी पैरामीटर डिस्प्ले का थ्रू आप चेंज करना है, आपको ये चार बटन ही है और कोई है ही नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। इस चार बटन्स का थ्रू ही हमको करना है। वो हम कैसे स्क्रॉल करेंगे, कैसे कोई भी पैरामीटर को व्यू करेंगे, कोई भी पैरामीटर को कैसे चेंज करेंगे, वो सारे के सारे आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये चार बटन से इसके बाद है, ठीक है, ये कोई भी ये चार बटन से इसके बाद आपको ये आपको पुश बटन है। आपको कभी भी आपको कोई भी फॉल्ट आता है, कोई भी आपको बजर का साउंड आता है, तब इसको एक्सेप्ट करने के लिए एक पुश बटन यहाँ दिया गया था, ठीक है, एक्सेप्ट बटन है। इसके बाद बजर है, आपको कोई भी अलार्म है, कोई भी आपको बजर का रिलेटेड कोई भी फॉल्ट्स आता है उसमें आपको जो बजर आता है वो इस, वो इससे आता है, यहाँ आपको बजर है, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आप देखेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ आपको चार प्रोग्रामेबल एलईडी से, ये ठीक है, ये एलईडी है, ये जलते हैं प्रोग्रामेबल एलईडी से, S one S two alarm A alarm B, ठीक है। इसके बाद आपको चार है आपको नॉन प्रोग्रामेबल और फिक्स्ड एलईडी से, ठीक है, ये चारों प्रोग्रामेबल हो गया, आप असाइन कर सकते हैं। ये चारों आपको नॉन प्रोग्रामेबल और फिक्स्ड एलईडी से, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें सबसे पहले वाला पावर का एलईडी है, इसके बाद U greater than U minimum, ठीक है, U U greater than U minimum में आपको कोई भी voltage V D C one, V D C two, V D C three कोई भी आपको इसका जो मिनिमम वैल्यू से ऊपर है तब आपको ये चलेगा, और इसका कोई भी आपको मैक्सिमम वैल्यू से ऊपर है तब वो चलेगा। अगर आपको बैटरी रिलेटेड अर्थ फॉल्ट है या चार्जर रिलेटेड अर्थ फॉल्ट है तब आपको ये चलेगा फ्रेंड्स, ठीक है।
ठीक है, बेसिकली वो चलेगा या नहीं है तो कोई भी आपको इनफैक्ट कोई भी आपको एमसीबी बंद किया, आपको चार्जर का, इनपुट का या बैटरी का किसी का भी एमसीबी आप बंद किया तो भी, या एमसीसीबी बंद किया तो भी आपको ये आइसोलेशन का एलईडी आता है फ्रेंड्स, ठीक है। इसके बाद, ठीक है, ये सारे एलईडी से इसके बाद आपको इस चार्जर्स का साथ कम्युनिकेट करने के लिए एक फ्रंट में एक पोर्ट दिया गया था, आर एस टू थर्टी two का है, ठीक है, आर एस टू थर्टी two का पोर्ट दिया गया था, ठीक है। इसके बाद जैसे मैं आपको बताया था टेस्ट पॉइंट से, ठीक है फ्रेंड्स। सो अभी हम देख लेंगे फ्रेंड्स इसका जो डिफ़ॉल्ट स्क्रीन में आप कभी भी देखेगा तो इसका जो फर्स्ट पैरामीटर है बैटरी रिलेटेड, ये बैटरी में क्या है आपका बैटरी का वोल्टेज और बैटरी का करंट दिख रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। इसको आपको बेसिक स्क्रीन है, आपको जो स्क्रीन में दिखते हैं, ठीक है। अगर इसको आप जस्ट अप बटन करेगा तो नेक्स्ट पैरामीटर है चार्जर ए का दिखेगा, राइट। चार्जर ए का वोल्टेज और चार्जर ए का करंट दिखेगा, ठीक है। और अप बटन दबाएगा तो आपको चार्जर बी का वोल्टेज और चार्जर बी का करंट दिखेगा फ्रेंड्स, ठीक है। ये तीनों हो गया। इसके बाद आपको इंसुलेशन रेसिस्टेंस कितना है, अभी का वैल्यू, अभी का इसका जो पॉजिटिव और नेगेटिव का विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड या अर्थ का साथ कितना इंसुलेशन रेसिस्टेंस आ रहे हैं, वो वैल्यू दिख रहा है आपको यहाँ 241 किलो, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद कोई भी एरर आ रहा है तो वो यहाँ दिखेगा, लेकिन अभी कोई भी एरर नहीं है इसमें, ठीक है फ्रेंड्स। सो और इसका अप बटन दबाएगा तो आपको इवेंट हिस्ट्री आएगा, जो भी आपको इवेंट से इस चार्जर में आया था आज की डेट तक आपको सारे इवेंट इसमें आते हैं। ये इवेंट हिस्ट्री में क्या-क्या आना चाहिए वो आपको सेट करना पड़ता है, वो कैसे सेट करना है हम लोग आगे हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसमें इवेंट हिस्ट्री है, वो इवेंट हिस्ट्री में आप एंटर करेगा तो उस हिस्ट्री में क्या-क्या है आपको दिखेगा। जैसे फॉर एग्जांपल तीन पाँच को, तीन में मतलब मई थर्ड को आपको चार्जर ए का वोल्टेज लेस देन we मिन है। ये क्यों हुआ, चार्जर ए का इसका इनपुट सप्लाई फेल हो गया होगा या इनपुट सप्लाई में अंडर वोल्टेज हो गया, इन, कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। चार्जर ए का वोल्टेज है आपको जो मिनिमम वैल्यू है इससे नीचे गया, ठीक है। जो सेटिंग है एक्चुअली ये मिनिमम वैल्यू, ये सेटेबल वैल्यू है, इससे नीचे गया, तो इसका इवेंट आ, आया है फ्रेंड्स, ठीक है। सो ऐसे ही उसी दिन आपको चार्जर बी का भी आया, ठीक है। चार्जर या ए या बी का आउटपुट फेल का भी आया, लग रहा है ये चार्जर का वो मतलब आउट किया गया था उस दिन में, ठीक है। सो ऐसा आपको इवेंट हिस्ट्री में ये तीन अलार्म, तीन इवेंट आपको दिख रहे हैं अभी, ठीक है। सो जो भी है आपको यहाँ आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये सब आपको जो बेसिक स्क्रीन में आएगा फ्रेंड्स, ठीक है, ठीक है। बेसिक स्क्रीन में इतना ही आते हैं। अगर आप इसका जो कस्टमर मेनू में जाएगा तो, ठीक है, कस्टमर मेनू में जाएगा तो इसका जो जितना भी इसका सेटिंग्स है, सेटिंग्स मतलब क्या है फ्रेंड्स, सबसे पहले इसका जो नॉमेनक्लेचर है, इसका जो डिनोसेंस है, जैसे मैं आपको बताया था जो वन है वो करस्पॉन्ड्स टू बैटरी है, टू करस्पॉन्ड्स टू चार्जर है, three corresponds to charger B. वो डिनोशंस और इसके बाद जो इसका जो एलईडीज किस पे असाइन किया गया था और इवेंट हिस्ट्री में क्या क्या असाइन किया गया था और इसका जो प्रोटेक्शन रिलेटेड सेटिंग्स, इसका मिनिमम और वार्निंग का या अलार्म का क्या वोल्टेज सेटिंग दिया गया था, इसका फ्लोट और बूस्ट का जो चार्जर का फ्लोट से बूस्ट में कैसे जाता है इसकी ऑपरेशन, इसका ऑपरेशन कंट्रोल कैसे दिया गया था, वो सारे के सारे आपको जो मेन मेनू में आते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। वो मेन मेनू के लिए सबसे पहले आप जो बेसिक स्क्रीन है वहाँ चला जाइए, ठीक है, बेसिक स्क्रीन है, ठीक है, बेसिक स्क्रीन में चला जाइए फ्रेंड्स। आपको जो बैटरी वोल्टेज आ रहे हैं इसमें आप एंटर को, जो एंटर बटन है इसको आप लॉन्ग प्रेस कर दीजिए, मतलब आप लॉन्ग प्रेस कर दीजिए, पाँच सेकंड तक आप चेक कर दीजिए, तब आपको एक कस्टमर मेनू आता है फ्रेंड्स, ठीक है। एक कस्टमर मेनू में आप एंटर करने से इस मेनू में चला जाएगा। अगर आपको एग्जिट करना है तो आप सिंपली एस्केप बटन प्रेस कर दीजिए, ठीक है। अभी आप इसको देखना है हमको, इसीलिए हम लोग एंटर दबाएंगे अभी, ठीक है। एंटर करके इसका जो पैरामीटर है हम देख लेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। सो अभी हम लोग एंटर कर रहे हैं इसको, जैसे ही एंटर करेगा तो सबसे पहले इसका, जैसे मैं आपको एक बार चला फिर से मैं मैं आपको लॉन्ग प्रेस किया और एंटर कर रहा हूँ फ्रेंड्स। एंटर करने से आपको सबसे पहले इसका पैरामीटर्स चालू हो गया है, राइट। इसका पैरामीटर्स में सबसे पहले क्या है फ्रेंड्स, इसका जो डिजिटल इनपुट डिले है वो क्या क्या होता है हम लोग आगे देख लेंगे एक एक है। इसमें आपको नॉमिनल वैल्यूज है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ठीक है। नॉमिनल वैल्यूज मतलब इस चार्जर का नॉमिनल वैल्यू, नॉमिनल वैल्यू मतलब नॉमिनल मतलब इसका जो रनिंग है या रेटेड, इसका जो चलता है नॉर्मल, इसका नॉर्मल नॉर्मल इसका बैटरी वोल्टेज क्या है, नॉर्मल इसका चार्जर वोल्टेज क्या होना चाहिए, चार्जर ए का क्या होना चाहिए, चार्जर बी का क्या वोल्टेज होना चाहिए, और इसका सारे के सारे डिटेल नॉमिनल वैल्यूज में आपको दिखेगा। जैसे एंटर किया था फ्रेंड्स, इसका नॉमिनल रेक्टिफायर वोल्टेज है, ठीक है, वो आपको 238 दिया गया था, राइट। 238 है इसमें फ्रेंड्स, आपको 238 वो आपको एडिट कर सकते हैं जो इसका करस्पॉन्डिंग है, जो वोल्ट पर सेल आ रहे हैं ये आपको इसकी करस्पॉन्डिंगली चेंज होता रहता है, ठीक है। जस्ट फॉर इंडिकेशन ही है बेसिकली, ये कुछ भी काम की नहीं है, आप सिर्फ इसको चेंज कर सकते हैं, राइट। इस चार्जर का नॉमिनल रेक्टिफायर वोल्टेज है 238 वोल्ट है, ठीक है, 238 वोल्ट डीसी है, राइट। सो ऐसा आप देख लीजिए, इसका अप डाउन कर दीजिए, इसका बैटरी का वोल्टेज भी दिखेगा आपको, राइट। इसका फास्ट वोल्टेज मतलब बूस्ट वोल्टेज में क्या होना चाहिए, राइट, 293 दिया गया था, राइट।
बेसिकली फ्रेंड्स ये सारे सेटिंग गड़बड़ लग रहा है एक्चुअली तो, ठीक है। हम आगे देख लेंगे क्या है इसका, ठीक है। इसका रेक्टिफायर वोल्टेज, ठीक है, नॉमिनल वोल्टेज क्या है, 220 वोल्ट दिया गया था, क्योंकि हम लोग को ऑलरेडी बताया फ्रेंड्स, हम लोग पहले हम लोग बैटरी चार्जर के बारे में एक वीडियो बनाया था, उसमें बेसिक्स बताया था, जैसा बैटरी का आपको तीन प्रकार का वोल्टेज हो सकते हैं, ठीक है। एक आपका हो सकते हैं फ्रेंड्स नॉमिनल वोल्टेज है। नॉमिनल वोल्टेज मतलब 1.2 वोल्ट पर सेल है फॉर नाइकेट सेल बैटरी के लिए, नाइकेट सेल के लिए। और नाइकेट सेल के लिए इसका जो फ्लोट वोल्टेज होते हैं आपको 1.46 होते हैं, ठीक है, 1.46 होते हैं। और इसका जो बूस्ट वोल्टेज होते हैं फ्रेंड्स 1.72 वोल्ट पर सेल होते हैं, राइट। सो इसीलिए ये वोल्ट पर सेल के हिसाब से एक गड़बड़ बता रहा हूँ फ्रेंड्स मैं, ठीक है। मतलब डिफ़ॉल्ट वैल्यू से जो छोड़ दिया होगा इसका, ठीक है। ये नॉमिनल वोल्टेज आपका 1.1 सेल के हिसाब से है और इसका जो नॉमिनल रेक्टिफायर करंट है आपको 45 एम्पियर है। और इसका जो मेंस वोल्टेज है, सिंगल फेज वोल्टेज है 238 वोल्ट है, क्योंकि मैं ऑलरेडी बताया फ्रेंड्स ये आपको S M P S based charger है। S M P S based charger में आपको सिंगल फेज वोल्टेज ही आता है। For example three phase voltage आ रहा है तो तीन S M P S based charger में आर फेज में एक वोल्टेज, फेज आर फेज और न्यूट्रल, वाई फेज और न्यूट्रल, बी फेज और न्यूट्रल, एक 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 S M P S charger को देते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। S M P S based charger मतलब जैसा आपका मोबाइल का चार्जर जैसे यूज़ करते हैं एस एम पी एस है, ऐसे ही अंदर है S M P S modules रहते हैं, वो आपको मॉड्यूलर डिजाइन है, ठीक है। आपको कभी भी प्रॉब्लम होता है तो उस मॉड्यूल को आप डायरेक्टली चेंज कर सकते हैं, या आप जनरली हम लोग एक स्टैंड बाय लेते हैं, उस स्टैंड बाय से भी आप चला सकते हैं उस मॉड्यूल को ड्रॉ आउट करके, ठीक है। सो ये बेसिकली आपको नॉमिनल पैरामीटर्स है। नॉमिनल पैरामीटर्स में क्या आ रहा है आपको, मेंस वोल्टेज क्या है, नो बैट इसका रेक्टिफायर का क्या करंट है, रेक्टिफायर का फास्ट मतलब बूस्ट में क्या वोल्टेज होना चाहिए, फ्लोट में क्या वोल्टेज होना चाहिए, नॉमिनल वोल्टेज क्या होना चाहिए, ये तीनों पैरामीटर्स यहाँ आपको दिख रहे हैं फ्रेंड्स, ठीक है। सो ये आपको नॉमिनल वैल्यूज है, राइट। सो ऐसा आप इसमें, सो हम लोग एस्केप करने हैं, बाहर जाना है तो आपको एस्केप बटन करना है, ठीक है। इतना ही पैरामीटर दिख रहे हैं, मैं एस्केप क्लिक किया तो बाहर आ गया। अभी अब अप कर रहा हूँ फ्रेंड्स, अप में आपको सिस्टम वैल्यूज आ रहे हैं। सिस्टम वैल्यूज में एंटर किया तो ये बेसिकली इसका रिकॉर्ड वैल्यू क्या है, अभी इसका लोड लिमिट क्या है, इस सिस्टम का वैल्यू है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है, आपका पैरामीटर्स के लिए, ठीक है। इसको आप स्किप कर सकते हैं सिंपली, ठीक है। ये काउंट है, ये सब दिखा रहे हैं आपको, ठीक है। ये आपको ज़्यादा यूज़फुल नहीं है, आप इससे आप सिंपली ये, अ, एस्केप कर दीजिए फ्रेंड्स। इसमें आपको कुछ सिस्टम रिलेटेड पैरामीटर्स हैं, मतलब बैटरी टैप, मतलब बैटरी का टैप पॉइंट कितना पे दिया गया था और इसका नॉमिनल वैल्यू से ये सब दे रहा था थोड़ा सा, ठीक है। इससे आप सिंपली एस्केप कर दीजिए, ये आपको हाँ, जैसे मैं आपको बताया फ्रेंड्स वन टू थ्री इसका जो संट है, ठीक है, टू मतलब चार्जर ए का संट है, ठीक है, थ्री मतलब आपको चार्जर थ्री का संट है, मतलब आपको संट से आपको इसका करंट दिख रहा है हमको। ये टेस्ट पॉइंट में भी हम लोग जो संट से देख रहा था वही आपको ये सब पैरामीटर से दिया गया था। यहाँ मॉडबस क्या है, इसका जो संट का रेटिंग्स क्या है, वो सब दिया गया है फ्रेंड्स। संट का स्केलिंग है बेसिकली, रेटिंग नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। ये सब आपको ज़्यादा काम की नहीं है, इसीलिए मैं स्किप कर रहा हूँ इसका। इसके बाद आपका कॉन्टैक्ट एलोकेशन, ठीक है, ये आपको इम्पोर्टेंट है। अगर इसका जो डिजिटल इनपुट से किसमें क्या यूज़ किया था और आपको ब्रेक कॉन्टैक्ट यूज़ किया, मेक कॉन्टैक्ट यूज़ किया, वो सब आपको यहाँ आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। जैसा अलार्म, ये अलार्म ये आपको कॉन्टैक्ट ब्रेक होने पे इसमें जो भी इनपुट्स दिया था वो ब्रेक होने पे, मतलब ब्रेक मतलब आपको जीरो होने पे अलार्म आना चाहिए या मेक होने पे अलार्म आना चाहिए, वो आपको यहाँ असाइन किया। ये बेसिकली ब्रेक होने पे दिया गया था यहाँ, ठीक है। ऐसा हम लोग बाकी का भी देख लेंगे, अलार्म बी का भी आएगा, राइट। अलार्म ये ब्रेक कॉन्टैक्ट में हो रहे हैं, अलार्म बी का भी है, क्या कॉन्टैक्ट है। ऐसा आपको दो रिले से रिले के वन और रिले के टू है वो क्या कॉन्टैक्ट पे है, वो सब दिया गया था, ठीक है फ्रेंड्स। ऐसा आपको चार्जर ए और चार्जर बी का फेल है, ये बेसिकली सारे कॉन्टैक्ट है फ्रेंड्स। इस चार्जर का आउटपुट से, जो आउटपुट कॉन्टैक्ट से इसको क्या होने पे ये दे रहा था, ठीक है, वो सब यहाँ दिया गया था, राइट। सो यहाँ से आपको जो मोड में आपको चाहिए इसकी अकॉर्डिंगली आप इसको चेंज कर सकते हैं फ्रेंड्स, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ऐसा आपको सारे यहाँ दिया गया था, ठीक है। आ, सो इससे भी हम लोग ये सब हम देख सकते हैं। सो सिंपली इसका जो डीसी आउटपुट फ्यूज ब्लो है तो वो क्या है, चार्जर ए आर बी का आउटपुट फेल में क्या कॉन्टैक्ट है, ठीक है, ये सारे दिए गए थे, ज़्यादा कुछ है ही नहीं है, ठीक है। आपको आठ कॉन्टैक्ट्स यहाँ दिख रहे हैं, वो आठ कॉन्टैक्ट में आपको क्या क्या, कौन सी कॉन्टैक्ट क्या पोजीशन पे, इसका नॉर्मल कंडीशन क्या है और ये आने पे क्या होना चाहिए, इसका सेटिंग है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसका जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उसी पे रख लीजिए, जो एप्लीकेशन डिपेंडेंट आपको जो चाहिए अगर उसको उस पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट को आप चेंज कर दीजिए, अदरवाइज इसको छेड़ना ही नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। सो नेक्स्ट आप एस्केप कर दीजिए। एस्केप करने के बाद इसमें आपको बैटरी पैरामीटर्स आएगा। बैटरी पैरामीटर्स क्या है, मतलब बैटरी आपको मैनुअल बूस्ट बूस्ट मोड में कैसे जाना है और इसका टैप सेल के बारे में सारे पैरामीटर्स यहाँ आएगा आपको, ठीक है फ्रेंड्स। सो इसका जो मिनिमम डिस्चार्ज वोल्टेज, ठीक है, डिस्चार्ज कितना वोल्टेज तक कर सकते हैं, 220 वोल्ट दिया गया था, मतलब जो नॉमिनल वोल्टेज है 1.2 वोल्ट पर सेल है फॉर नाइकेट सेल के, नाइकेट बैटरी के लिए, वहाँ तक आप इसको आप डिस्चार्ज कर सकते हैं, right. So maximum discharge percentage में देखेगा तो कितना तक के है, 80% वोल्टेज तक के, ठीक है। ऐसे बैटरी पैरामीटर्स है, ठीक है। इसके बाद आपको अगर आपको टेस्ट करना है बैटरी को, वो आप टेस्ट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। टेस्ट का ड्यूरेशन दिया गया था।
इसके बाद आप देखेगा तो ऑटोमेटिक टेस्ट में रखा नहीं है, हम लोग मैन्युअली करना है इसका, ठीक है। ये सब आपको बैटरी का पैरामीटर्स है फ्रेंड्स, ये भी आपको ज़्यादा यूज़ का है ही नहीं है, ठीक है। एस्केप कर दिया मैंने, नेक्स्ट पैरामीटर्स के लिए अप किया। ये आपको बूस्ट चार्ज है, ये आपको इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स। बूस्ट चार्ज, कोई भी चार्जर को आप पर्टिकुलर चार्जर को बूस्ट में चार्ज करने है आपको बैटरी को, तब आपको कैसे करना है वो आपको यहाँ दिख रहे हैं, राइट। बूस्ट चार्ज में एंटर किया तो आपको मैनुअल बूस्ट चार्ज, अगर आप इसको एस करेगा तो अभी आप मैन्युअली उस चार्जर को आप इसको बूस्ट में डालकर बैटरी को आप बूस्ट में जा सकते हैं, राइट। सो इसको अभी नो ही कर रहा हम लोग। इसके बाद ऑटोमेटिक बूस्ट चार्ज है, ऑटोमेटिक बूस्ट चार्ज एस किया गया था, ऑटोमेटिक बूस्ट चार्ज एस किया गया है तो इसमें कैसे ऑटो में बूस्ट में जाना है, ठीक है, वो कैसे जाता है फ्रेंड्स, जैसे हम लोग बैटरी चार्जर का इसका पहले वीडियो में हम लोग डिस्कस किया था, कभी भी चार्जर है इसका जो 20% एच का वोल्टेज है, जो बैटरी चार्जिंग करंट है आई बैट है, वो 20% इसका जो एच करंट है इससे ऊपर कभी भी जाता है तो उस बैटरी का बूस्ट चार्जिंग का रिक्वायरमेंट है। ये थंब रूल है फ्रेंड्स। तो उसी बेसिस में ही यहाँ भी इसका सेटिंग दिया जाता है। यहाँ इसमें आपको ऑटो में रखा था, सो बूस्ट चार्ज कितना पे करना चाहिए ये दिया, दिया गया था one point one one zero five volt पे किया गया था, ठीक है। और इसका जो बूस्ट चार्ज ऑन कितना पे होना चाहिए, मैं आपको जैसे बताया था 20% एच का सेटिंग है। अभी इस चार्जर में कोई सेटिंग नहीं लगाया फ्रेंड्स, सो इसमें आपको डिफ़ॉल्ट जो 21 दिख रहे हैं, अगर आपका 100 एच का बैटरी है, राइट, 100 एच का बैटरी है तो इसका 20% एच मतलब आपको 20 एम्पियर है। 20 एम्पियर से ऊपर कभी भी जाता है तो उसमें बूस्ट चार्ज का ऑन होना चाहिए, राइट। सो यही सेटिंग है बेसिकली। इसके बाद कितना डिले के बाद ये बूस्ट में जाना चाहिए, राइट, इस टाइम दिया गया था। और इसका आ, मतलब इसका पोस्ट टर्न का पहले क्या है और इसका बूस्ट चार्ज कितना पे फिर ऑफ होना चाहिए। ऑटो में बूस्ट में गया तो फिर बूस्ट से फ्लोट में दोबारा आप नॉर्मल करना है तो तब आपका एज करंट है इसका दोबारा सेम प्रोसीजर है इसे। तो यहाँ सेवन एम्पियर दिया गया था, लेकिन आपको ट्वेंटी परसेंट एज से नीचे अगर इसका बैटरी चार्जिंग करंट आ गया, बैटरी का करंट आ गया तो आप इसको फ्लोट में ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ आपको सेवन एम्पियर सेटिंग दिया गया था, ठीक है, और इसका वो है, ठीक है। ये सब है फ्रेंड्स आपको ये आप या नहीं है तो आप इसका टाइम बेस्ड भी कर सकते हैं, जैसे 300 मिनट के बाद बूस्ट आपको चार्जिंग बंद होना चाहिए, ऐसे भी यहाँ दिया गया था 300 मिनट है, ठीक है। ऐसा आपको ये सब आपको बूस्ट का पैरा बूस्ट चार्ज का सेटिंग्स है फ्रेंड्स, ठीक है। ये आपको ऑपरेशन पॉइंट ऑफ व्यू में बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग अप करेगा तो ये मैनुअल चार्ज है। अगर आपको मैनुअली चार्ज करना है तो उसमें जाना पड़ेगा, इसमें एंटर करके आप इसको एस करके आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको कब आपको बंद करना है वो सब जैसा बूस्ट चार्ज है ऐसा मैनुअल चार्ज भी है, लेकिन मैनुअल चार्ज में ज़्यादा सेटिंग पैरामीटर्स नहीं होते हैं क्योंकि आप मैनुअली इसका बैटरी को चार्ज मोड में जा रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये भी हम एस्केप कर रहे हैं। इसके बाद आपको सिस्टम टेस्ट है, ये आपको काम की नहीं है। एंटर करेगा तो एस करना है तो सिस्टम टेस्ट मोड में जाएगा। ये टेस्ट मतलब आपको क्या क्या टेस्ट है, बैटरी का टेस्ट हो सकते हैं, इसका एलईडी का डिस्प्ले टेस्ट है, वो सब होते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। सो काउंटर सेल से ये भी आपको ज़्यादा काम की नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। इससे हम लोग जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपको जस्ट एस्केप कर दीजिए, ये ये ज़्यादा यूज़फुल नहीं है। इसके बाद आपको लैंग्वेज है जो चाहिए यहाँ से आप सेट कर सकते हैं, ठीक है। इसका डेट एंड टाइम देख सकते हैं और इसका जो डे दे सकते हैं। इसका एलसीडी का जो कॉन्ट्रास्ट है, ठीक है, वो दिया गया था यहाँ, ठीक है। आपको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हैं। इसके बाद एलसीडी और एलईडी का टेस्ट करना है तो यहाँ से टेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद जो थायरिस्टर के रीसेट करना है फॉर एग्जांपल चार्जर को, और चार्जर का जो आ, मतलब इसका जो डिनोशन से ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, जैसे मैं आपको बताया था एंटर किया तो जो वी डी सी वन, हर जगह V D C one, V D C one का V D C one warning setting, V D C one maximum, V D C one minimum, ऐसा आपको V D C two, V D C three, I D C one, I D C two, I D C three, ऐसा आपको आता है। वी मतलब वोल्टेज है, हमको समझ में आ रहे हैं। डी सी मतलब डी सी का वोल्टेज है, आई मतलब करंट है, डी सी मतलब डी सी का करंट है। ये वन टू थ्री है, मैं आपको जैसे पहले भी बताया था, वन मतलब बैटरी का वोल्टेज है। यहाँ आपको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हैं, एडिट मोड में जाकर वो हम आगे बता देंगे, ठीक है। सो आपको वी डी सी वन मतलब बैटरी का वोल्टेज है, वी डी सी टू मतलब चार्जर ए का वोल्टेज है, वी डी सी थ्री मतलब चार्जर बी का वोल्टेज है, राइट। जैसे मैं आपको यहाँ भी बताया था, राइट। ऐसे आपको I D C one मतलब चार्जर सॉरी बैटरी का करंट है, ठीक है। यह हर जगह सेम ही है। I D C one, one मतलब बैटरी का करंट है, I D C to मतलब चार्जर ए का करंट है, I D C three means आपको चार्जर बी का करंट है, राइट। इसके बाद आपको इनपुट वन, इसका जो चार्जर का जो इनपुट वन है, इसका जो इनपुट है, इसका डिजिटल इनपुट है, वो आपको इनपुट वन में क्या दिया गया था, चार्जर ए और बी का ए सी इनपुट फेल कर दिया गया था, राइट। ये आपको चेंज कर सकते चाहिए तो। इनपुट टू में आपको डीसी कॉन्टैक्ट ओपन और फेल कर दिया गया था। थ्री में आपको दोबारा सेम ही है, चार्जर ए और बी का दिया गया था। फोर में आपको बैटरी का फ्यूज और M C C B off का दिया गया था।
ठीक है। इसके बाद आपको फ्यूज़ फेल का चार्जर ए का और चार्जर ए आर बी का कॉन्टैक्ट का फ्यूज़ फेल का दिया गया था। ऐसे आपको डीसी आउटपुट है, ऐसे आपको मतलब आपको ये सब इनपुट से फ्रेंड्स, मतलब आपको आठ इनपुट से जैसे मैं आपको बताया था, ये आठ इनपुट्स का असाइनमेंट है यहाँ दिया गया था, राइट। ये डिनोशन मतलब आपको किसमें क्या असाइन किया गया था आपको पता चलेगा डिनोशंस में, राइट। सो आप एस्केप कर दीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। आपको कभी भी आपको कोई भी पैरामीटर है वो है क्या है, अगर आपको डाउट है तो सिंपली डिनोशन में जाकर इसको देखकर आप इसको समझ सकते हैं, राइट। अगर आपको कोई भी इनपुट आपको समझ नहीं आ रहा है, इनपुट वन क्या है, तो आपको डिनोशन में जाकर इसको देखकर आप बता सकते हैं कौन सी इनपुट है वो, ठीक है। इसके बाद थ्रेशोल्ड से फ्रेंड्स, ये आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट से पैरामीटर सेटिंग है, ठीक है। इसमें आपको जितना भी प्रोटेक्शन रिलेटेड सेटिंग्स है इस चार्जर का, मतलब बैटरी का प्रोटेक्शन रिलेटेड सेटिंग्स है, या चार्जर ए का प्रोटेक्शन रिलेटेड सेटिंग्स है, या चार्जर बी का प्रोटेक्शन रिलेटेड सेटिंग्स, या लोड का जो चार्जर में जो लोड है उसका प्रोटेक्शन रिलेटेड सेटिंग्स, वो सारे की सारे सेटिंग है आपको थ्रेशोल्ड में मिलेगा फ्रेंड्स इस चार्जर में, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप उस थ्रेशोल्ड में आप अगर आप एंटर कर दीजिए, इसमें आपको जैसा बताया फ्रेंड्स, आपको वी डी सी वन मतलब क्या है फ्रेंड्स, वन मतलब आपको बैटरी का, बैटरी का मिनिमम वोल्टेज क्या दिया गया था, 99 वोल्ट है, और ये आपको कैलकुलेटेड है फ्रेंड्स, ठीक है। जो नंबर ऑफ सेल्स है उसमें जो हम दिया था वो 99 divided by number of cells करके वो ऑटोमेटिक कैलकुलेट करते हैं। जो हम लोग एडिट मोड में भी हम लोग सिंपली इसको चेंज करते हैं, सो ए चेंज हो जाएगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। ये सिर्फ हमारा इंडिकेशन के लिए, कुछ काम की नहीं है फ्रेंड, ठीक है। सो हर पैरामीटर का तीन सेटिंग हो सकते हैं, मिनिमम, मैक्सिमम और वार्निंग का सेटिंग कितना पे होना चाहिए, राइट। सो मिनिमम का सेटिंग ये दिया गया था, ठीक है, और अप कर दीजिए, इसका मैक्सिमम का सेटिंग ये दिया गया था, और इसका अप कर दीजिए, इसका वार्निंग का सेटिंग ये दिया गया था, राइट। हर का वोल्टेज वोल्ट पर सेल है, ये बेसिकली वोल्ट पर सेल है, इसी voltage divided by number of battery का सेल्स है, वो आपको ए पैरामीटर आते हैं, right. So V D C one का मिनिमम मैक्सिमम वार्निंग, ऐसे सेम आपको वी डी सी वन मतलब बैटरी का है, वी डी सी टू मतलब आपको चार्जर ए का, तीनों आएगा, ठीक है। ऐसा आप अप कर दीजिए फ्रेंड्स, अप करेगा तो आपको वी डी सी टू का चार्जर ए का मिनिमम वोल्टेज, चार्जर ए का मैक्सिमम वोल्टेज और इसका चार्जर का आपको वार्निंग वोल्टेज या ये वोल्टेज आपको दिख गया, राइट। ऐसा आपको I D C one मतलब चार्जर वन का, sorry charger sorry I D C one मतलब बैटरी का, बैटरी का मैक्सिमम करंट है, ठीक है, ठीक है। मैक्सिमम करंट का दो सेटिंग दिया गया था, मतलब ये तीन सेटिंग है, मतलब तीनों का मैक्सिमम करंट दिया गया था, राइट। इसके बाद हिस्टीरिसिस से, ठीक है, वन परसेंट है, इसके बाद मतलब तीनों में क्या क्या हिस्टीरिसिस है वो दिया गया था। इसके बाद टेम्परेचर कितना लो है, टेम्परेचर हाई कितना है वो दिया गया था, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद बैटरी ऑपरेशन है कितना पे होना चाहिए, जैसे मैं आपको बताया था ट्वेंटी परसेंट एज से ऊपर होना चाहिए। तो बैटरी का ऑपरेशन के बारे में यहाँ दिया गया था, ठीक है। इसका हिस्टीरिसिस दिया था। बैटरी अनसिमेट्री, ठीक है, अनसिमेट्री मतलब सेल टू सेल वोल्टेज में आपको अनसिमेट्री कितना होना चाहिए मैक्सिमम, या ये उस पैरामीटर से भी हो सकते हैं जो काउंटर सेल का कॉन्सेप्ट है फ्रेंड, अगर आप उसको यूज़ करेगा तो ये यूज़फुल होगा। काउंटर सेल्स में क्या होता है, हम लोग रैंडमली कुछ टेंथ सेल का बाद बैटरी का वोल्टेज, ट्वेंटी सेल में बैटरी का वोल्टेज, थर्टी सेल में बैटरी का वोल्टेज टैपिंग देते हैं चार्जर का, मतलब कंट्रोल वोल्टेज है, कुछ है ही नहीं है उसमें। ये चार्जर है मॉनिटर करते हैं और उसमें जो अनसिमेट्री है ज़्यादा है तो आपको बूस्ट चार्ज रिकमेंड करते हैं, ठीक है। तो कभी जैसे मैं आपको लास्ट टाइम जो वीडियो में बताया था बैटरी चार्जेस का, बैटरी का बूस्ट वोल्टेज कब ज़रूरत पड़ते हैं, कभी भी आप बैटरी को पूरा डिस्चार्ज करेगा तो तब भी आपको बूस्ट चार्ज ज़रूरत पड़ते हैं, या नहीं है तो कभी भी आपको जो बैटरी का जो सेल्स है, ये सेल्स का जो वोल्टेज का मिसमैच है, वोल्टेज का जो डिफरेंस है, कोई भी से सेल्स का जो मैक्सिमम डिफरेंस है, अगर आपको कभी भी मिलता है तो वोल्टेज डिफरेंस ज़्यादा मिलता है तो तब भी आपको बूस्ट चार्ज का रिकमेंडेशन आता है फ्रेंड्स, बूस्ट चार्ज करना पड़ता है बैटरी को, ठीक है। सो वो यही है। और इसके बाद जो बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है हमारा डीसी अर्थ फॉल्ट है, कितना आईआर वैल्यू है, कितना इंसुलेशन रेजिस्टेंस का नीचे आपको डीसी अर्थ फॉल्ट आना चाहिए, वो ये इसका सेटिंग है फ्रेंड्स, ठीक है। हंड्रेड किलो ओम का नीचे इसका डीसी अर्थ फॉल्ट आएगा, ठीक है। ये सब आपको चेंजेबल है, चेंज कर सकते हैं एडिट मोड में, ठीक है। सो ये है फ्रेंड्स। और अब इसका इंसुलेशन फॉल्ट है और ये सब इसका सेटिंग है फ्रेंड्स, ठीक है। ये सब इसका थ्रेशोल्ड में मिल रहे हैं, राइट। इसके बाद अप कर दीजिए, ये आपका मॉनिटर डिले से, मतलब एक एक मतलब जो आने में मिनिमम से नीचे आएगा तो कितना डिले के बाद ये आना चाहिए, राइट। <coughs> ये यहाँ दिया गया था, राइट। ऐसा आपको वी डी सी वन का मिनिमम सारे हैं और वी डी सी का सबका मैक्सिमम है और I D C का मैक्सिमम है, टेम्परेचर का है और इंसुलेशन फॉल्ट का है और अनसिमेट्री का, सबका जो डिले कितना होना चाहिए वो यहाँ दिया गया था। और यहाँ से आपको चाहिए तो चेंज कर सकते हैं एडिट मोड में, ठीक है फ्रेंड्स। सो एस्केप कर रहा हूँ मैं। इसके बाद और अप कर दीजिए, ये आपको सिग्नल कॉन्फ़िगरेशन है, ठीक है। इसमें आपको जैसा ये मैं प्रोग्रामेबल एलईडीज बताया फ्रेंड्स, राइट। ये प्रोग्रामेबल एलईडीज कैसे कॉन्फ़िगर करना है या कैसे कॉन्फ़िगर किया था वो देखना है तो व्यू मोड में, या कैसे कॉन्फ़िगर करना है वो आपको एडिट मोड में कर सकते हैं, या नहीं है तो जैसे हम स्टार्टिंग में इसका इवेंट हिस्ट्री है, एरर लॉग है, उसमें आपको क्या क्या सिग्नल को देना है वो सब आपको सिस्टम सिग्नल कॉन्फ़िगरेशन में कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एरर स्टेट, एरर स्टेट क्या होने पे आपको एरर स्टेट में आना चाहिए, राइट, वो आपको यहाँ दे सकते हैं। जैसे इसमें एंटर कर दीजिए, इसमें जैसे आपको V battery less than V minimum है, उसमें आपको एस करेगा तो एरर स्टेट में कभी भी आपको बैटरी का वोल्टेज मिनिमम जो सेटिंग वोल्टेज दिया था उससे नीचे आया तो एरर स्टेट में आपको दिख जाएगा V battery less than V minimum इतना इस टाइम पे हुआ था, इस ये वो सब आपको यहाँ आ जाएगा, राइट। एस करेगा तो, नो करेगा तो नहीं आएगा। ऐसा आपको बैटरी ग्रेटर देन मैक्सिमम है तो भी दिया गया था, वार्निंग में भी दिया गया था। ऐसा आपको चार्जर का भी मैक्सिमम मिनिमम वार्निंग तीनों में दिया गया था। चार्जर करंट का जो आप एस करेगा तो आएगा, नहीं है तो नहीं आएगा, राइट। टेम्परेचर सेंसर का फॉल्ट से, ठीक है, ओवर टेम्परेचर है, जो आपको चाहिए उसमें आपको यहाँ दे सकते हैं। Battery earth fault, battery unsymmetry, ठीक है फ्रेंड्स, ये सब में आपको नो कर दिया था। सो एरर स्टेट में जिसमें एस किया वो इवेंट आपको हाई आया तो उसमें आपको आ जाएगा एरर स्टेट में, जैसे स्टार्टिंग मेन मेनू में जो दिख रहा था, राइट। ऐसे आप अप कर दीजिए। इसमें इवेंट हिस्ट्री में भी क्या क्या इवेंट हिस्ट्री, किसमें इवेंट आने से इवेंट हिस्ट्री में रिकॉर्ड होते हैं, स्टोर होते हैं, वो भी आप यहाँ देख सकते हैं, राइट। इसमें भी एंटर कर दीजिए, सिंपली आप एस करेगा तो वो इवेंट में आएगा, नो करेगा तो इसको इवेंट में नहीं आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। ऐसा आपको LED signal one S one, ये एस वन क्या क्या इवेंट पे ये जलना चाहिए, ये ग्लो होना चाहिए, वो यहाँ का सेटिंग पे आप कर सकते हैं। जैसे एस वन है जिसमें आप एस करेगा उसमें आपको ग्लो होने पे करेगा। जैसे ये नो है, बैटरी का वोल्टेज पे नहीं आएगा, चार्जर का वोल्टेज पे भी नहीं आएगा, करंट पे भी नहीं आएगा। सो बेसिकली इसको असाइन ही नहीं किया एस वन को, राइट। ऐसा मैं एस टू को देख रहा हूँ, ये एस टू को, एस टू का भी देख लीजिए, एस टू क्या क्या इवेंट पे आ रहा है, जिसी में एस किया तो आएगा, ये भी आपको कॉन्फ़िगर नहीं किया गया था। इसके बाद अलार्म ये को देख लीजिए, अलार्म ये क्या पे क्या पे हो रहे हैं, आप कर दीजिए, ठीक है। जिसी में किसी में भी आपको एस कर दिया तो उसमें आपको एनेबल्ड है, वो भी कॉन्फ़िगर नहीं है, लेकिन अलार्म भी यहाँ शायद कॉन्फ़िगर्ड है। Battery less than V minimum, battery का पैरामीटर जो भी है आपको अलार्म बी में आते हैं। इसके बाद दो रिले से, relay K one and relay K two, आपको इस चार्जर में आठ इनपुट से दो आउटपुट है, राइट। रिले के वन किस किस में आपको रिले के वन पिक होना चाहिए, किस किस में रिले के टू पिक होना चाहिए। इसमें भी सेम, जिसमें एस करेगा तो रिले के वन पिक होगा, जिसमें नो करेगा तो वो पिक नहीं होगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये सब आपको इम्पोर्टेंट है, राइट। ये सब आपको सिग्नल कॉन्फ़िगरेशन में मिलेगा, राइट।
ठीक है फ्रेंड्स, मैं अभी क्या कर रहा हूँ, इसको एस्केप कर रहा हूँ। इसका जो नेक्स्ट पैरामीटर में आप अप कर दीजिए, ये सिग्नल डिले जो हम लोग अभी असाइन किया था वो कितना डिले के बाद वो हाई होना चाहिए, राइट। जैसे एलईडी से इसका S1 है, जैसे S1 है एलईडी है, इसमें जो असाइन किया था उसमें कोई भी इवेंट आता है एक सेकंड का बाद ये एलईडी आपको ग्लो होगा, ठीक है। ऐसे S2 का भी है, अप कर दीजिए, S2 का भी मिलेगा, अलार्म ए का भी मिलेगा, अलार्म बी का भी है, रिले K1 का भी है, रिले K2 का भी है, ठीक है। सारे का इसका डिले आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। एस्केप कर दीजिए, ठीक है। ये आपको जैसा स्टार्टिंग में आ गया है डिजिटल इनपुट फेल है, ये इनपुट से इनपुट फेल है, कितना डिले के बाद आप ये ए कर सकते हैं, राइट। ये आपको जैसे बताया मैं आपको आठ इनपुट से डिजिटल इनपुट से इसका जो टाइम डिले यहाँ आपको सेट किया गया था, सेट कर सकते हैं, राइट, डिजिटल इनपुट डिले से, ठीक है। ये आपको नॉमिनल वैल्यू से जैसा स्टार्टिंग सेटिंग में हम लोग आ गया था, राइट फ्रेंड। सो ये आपको बेसिकली व्यू मोड में, व्यू मोड में क्या क्या हम लोग देख सकते हैं ये सब यहाँ दिया गया था, राइट। हमको बेसिकली हमको थ्रेशोल्ड वैल्यूज़, ठीक है, थ्रेशोल्ड वैल्यूज, सिग्नल कॉन्फ़िगरेशन है, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। सिग्नल कॉन्फ़िगरेशन, थ्रेशोल्ड वैल्यूज़ और इसका जो बूस्ट ऑपरेशन कैसे करना है, ये तीन पैरामीटर बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। बाकी तो ऐसे ही है, मतलब आपको रिक्वायरमेंट का बेसिस है, ठीक है। अभी आप मेन मेनू में आ गया, अभी आपको एडिट मोड में जाना है। इसका कोई भी पैरामीटर को आपको एडिट करना है या नहीं तो चार्जर कभी भी आपको कमीशन होता है, इसके बाद इसका सेटिंग करना है, तब आपको एडिट मोड में जाना पड़ता है, राइट। एडिट मोड में जाने के लिए आपको सिंपली इसका कस्टमर मेनू में जैसे गया था, इसके बाद आप डाउन कर दीजिए। कस्टमर मेनू में इसका जो सर्विस कोड है, आपको हमारा चार्जर में 988 सर्विस कोड है, इसका जो चार्जर मैन्युफैक्चरर है उस पर आप इसको पूछेगा तो वो बता देगा, लेकिन मास्टेक का सारे चार्जर में इसका जो डिफ़ॉल्ट सर्विस कोड है 988, वो 988 डाल के आप इसको एंटर करने से आप इसका इस चार्जर का एडिट मोड में जाएगा। उस एडिट मोड में आपको जितना भी अभी इसका जो पैरामीटर्स हम लोग व्यू किया वो सारे भी सारे पैरामीटर्स को आप इसको चेंज कर सकते हैं, अकॉर्डिंग टू your requirement आप इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। जैसे मैंने एंटर किया था, एंटर करने से आपको एडिट मोड में चला जाएगा, राइट। एडिट मोड में जैसे मैं इसको एंटर कर रहा हूँ तो कोई भी पैरामीटर का आप चेंज कर सकते हैं। जैसा रेक्टिफायर का नॉमिनल वोल्टेज इसमें एंटर कर दीजिए, आप बटन कर दीजिए तो वो चेंज हो रहे हैं और इसका करस्पॉन्डिंग ये भी चेंज होगा, ठीक है। मतलब आपको डिस्प्ले के लिए आप बेसिकली इसको चेंज कर सकते हैं, राइट।
ऐसा आप कोई भी पैरामीटर को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, राइट। लेकिन यहाँ है फ्रेंड्स एक रूल है, आप एक बार सर्विस कोड डालने से अगर इससे बाहर आ गया, दोबारा आपको एडिट मोड में जाना है तो दोबारा सर्विस कोड जाकर अंदर जाना पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो जैसे मैं आपको फॉर एग्जांपल ये मैं आपको मैन्युअली चार्ज करना है, एंटर करके इसको अप कर दीजिए एस, आपको मैन्युअली बूस्ट चार्ज में चला जाएगा, राइट। एस्केप कर रहा हूँ मैं, अभी करना नहीं है मेरे को। ऐसे आपको कुछ भी आपको डेट एंड टाइम या जैसे आपको डेट चेंज कर रहा हूँ मैं, एंटर करके इसका डेट अगर गलत है तो आप अप डाउन करके इसको एंटर करके सेव कर सकते हैं, डेट टाइम और आज का डे है, जैसे इसका फ्राइडे है, जैसे मैं इसका एस्केप हो गया फ्रेंड्स, फॉर एग्जाम्पल गलती से एस्केप हो गया, दोबारा एडिट मोड में जाना है तो दोबारा आपको सर्विस कोड डालना पड़ेगा। कैसे डालेंगे फ्रेंड्स, लॉन्ग प्रेस एंटर कर दीजिए, कस्टमर मेनू में आ गया। इसके बाद आप डाउन बटन प्रेस कर दीजिए, सर्विस कोड आएगा। जो सर्विस कोड है हमारा 988 है, 988 में जाकर एंटर कर दिया, तो इस चार्जर एडिट मोड में आ गया, ठीक है फ्रेंड्स, एडिट मोड में आ गया। सो मैं इसका जैसा दोबारा एस्केप कर दिया तो दोबारा आपको नॉर्मल मोड में चला गया। सो दोबारा आपको सर्विस कोड डाल के ही आपको एडिट मोड में जा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। दोबारा मैं एडिट मोड में आ गया, ठीक है। जैसे इसका इसका जो एलसीडी कॉन्ट्रास्ट है ये बहुत बार आपको यूज़ होगा फ्रेंड्स। कभी भी आपको ये डिस्प्ले है कम्प्लीटली आपको मतलब आपको डार्क दिख रहे हैं या कम्प्लीटली आपको ब्राइट दिख रहे हैं, उसमें आपको एलसीडी कॉन्ट्रास्ट है आपको एडजस्ट करके इस डिस्प्ले का आप चेंज कर सकते हैं, राइट। तो इस डिस्प्ले का आप सेटिंग चेंज कर सकते हैं, जैसे लैपटॉप का या हमारा मोबाइल का जो ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट है ऐसे ही ये भी है, इसको बढ़ा सकते हैं या कम भी कर सकते हैं आपको जो है, ठीक है friend. According to your requirement है, जो एम्बियंस है इसमें लाइटिंग है, इसके अकॉर्डिंगली आप सेट कर दीजिए कॉन्ट्रास्ट को, ठीक है। इसके बाद एलसीडी इल्यूमिनेशन हमेशा ऑन रहना है नहीं रहना है, या नहीं तो एलसीडी और एलईडी का टेस्ट करना है, ठीक है। वो सारे के सारे पैरामीटर्स आपको बूट करना है। इसका जो डिनोसेंस है, जो थ्रेशोल्ड्स जो बताया फ्रेंड, जो मेन चीज़ है हमारा इस चार्जर का सेटिंग्स मतलब क्या है, आपको एक थ्रेशोल्ड से, दूसरा इसका डिजिटल इनपुट्स जो आठ इनपुट्स है इसका कॉन्फ़िगरेशन है, इसका टाइम डिले से, और इसका जो आउटपुट्स का, इसका जो रिले के वन के टू का आउटपुट का कॉन्फ़िगरेशन और इसका टाइम डिले और इसका जो जितना भी एलईडीज़ का इसका कॉन्फ़िगरेशन है और इसका मतलब ये इसका टाइम डिले है फ्रेंड्स, राइट। ये सब और इसका जो बूस्ट ऑपरेशन है ये मेन इंपॉर्टेंट है, वो सब आपको मिलेगा थ्रेशोल्ड्स में और आपको सिस्टम जो इसका कॉन्फ़िगरेशन में वहाँ मिलेगा आपको। और ये ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है तीन है, राइट। जैसे मैं आपको थ्रेशोल्ड्स में जो मिनिमम बैटरी का वोल्टेज है वो आपको चेंज करना है तो आपको सिंपली इसमें एंटर कर दीजिए, राइट, किसी में भी एंटर कर दीजिए। इसको अप डाउन करने से जो वैल्यू आपको चाहिए, राइट, इसका वार्निंग वोल्टेज कितना पे दे सक देना है, मिनिमम वोल्टेज कितना पे देना है, मैक्सिमम वोल्टेज कितना पे देना है। ऐसा वी डी सी वन मतलब बैटरी का है, ऐसा टू मतलब आपको चार्जर ए का, थ्री मतलब चार्जर बी का। जो भी आपको सेटिंग है जो चेंज करना है अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट है, आप इसको चेंज कर सकते हैं फ्रेंड्स एडिट मोड में, राइट। सो जो भी है इसका सिंपली जैसा मैं आपको बताया था, ये आपको एडिट मोड में बस, ठीक है। इसका हिस्ट्री रिसीज किसी का भी चेंज करना है तो कर सकते हैं, ठीक है। सो मेन आपको ये यूज़ होगा फ्रेंड्स, बहुत बार आपका चार्जर में डीसी अर्थ फॉल्ट का अलार्म कंटिन्यूसली आता रहता है, राइट। अगर आप इसको हटाना चाहते हैं तब आप सिंपली इसका इंसुलेशन फॉल्ट, आपको इसका सेटिंग कितना है, हंड्रेड किलो ओम का नीचे आया तो आपको ये आपको आते हैं डीसी अर्थ फॉल्ट का, और हमेशा बजर जा आता रहते हैं, राइट। उसको आपको डीसी अर्थ फॉल्ट को डिसेबल करना है थोड़ी देर के लिए। सिंपली इसका जो अभी का जो डी इंसुलेशन फॉल्ट कितना है आपको मॉनिटर में मेन में दिख रहे हैं, उससे नीचे रख दीजिए, आपको ये डीसी अर्थ फॉल्ट हट जाएगा। वो सेटिंग आपको थ्रेशोल्ड में इंसुलेशन फॉल्ट का सेटिंग में आप कम करने से आपको हो जाएगा, राइट। जैसे एंटर कर दिया, इसको जो वैल्यू चाहिए वहाँ आप कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। <clears throat> इसको कम करने से आपको डीसी अर्थ फॉल्ट हट जाएगा, ठीक है। सो ये भी इम्पोर्टेंट है, ये सब आपको थ्रेशोल्ड में मिल जाएगा, राइट। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताया था, ये डिले से फ्रेंड्स, मॉनिटर डिले से जो पहले बताया था, कोई भी थ्रेशोल्ड आया वो कितना डिले का बाद आएगा, राइट, वो सब आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट, ठीक है। मैं एस्केप कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आप देख लीजिए सिग्नल कॉन्फ़िगरेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा। मतलब आपको एरर स्टेट में क्या क्या आना चाहिए, इसमें आपको किसी को आप नो करना है एरर स्टेट में नो कर सकते हैं, तब आपको एरर स्टेट में वो आएगा ही नहीं। जो मेन डिस्प्ले में जहाँ आपको बैटरी चार्जर का वोल्टेज दिख रहा है, वहाँ एक एरर स्टेट भी है ना फ्रेंड्स, वहाँ आप क्या क्या में आना चाहिए वो आप यहाँ से एस आर नो कर सकते हैं, राइट। इसके बाद आपको जैसा मैं बता रहा हूँ इसका आ, इसका जो चार्जर का भी आ, मतलब चार्जर का जो एरर स्टेट में क्या क्या हो सकते हैं वो सारे, और इसका जो ये एल ई डीज़ कितना भी किस में असाइन करना है, और इसका जो इनपुट्स डिजिटल इनपुट्स भी क्या आपको असाइन करना है, आपको डिजिटल आउटपुट कब पिक करना है, वो सारे सेटिंग आपको कॉन्फ़िगरेशन सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन में सिग्नल कॉन्फ़िगरेशन में आप सेट कर सकते हैं, राइट। और इसका डिलेस को डिलेस में सेट कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये है इस चार्जर का बारे में, ये हमारा Mass-Tech Controls प्राइवेट लिमिटेड का चार्जर का बारे में। हमारा साथ आगे भी बनाते रहिए friends for more and interesting videos. Thank you friends.